हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का थर्टी सेवन चैप्टर करेंगे, जिसका नाम है बेड टाइम ठीक है? ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में और इस वीडियो के आखिरी में मैं आपको इसके क्वेश्चन भी दूँगा, इसके लिए वीडियो आप आखिरी तक ज़रूर देखना, ओके? लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले हमने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे आपको तीसरी क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएँगे, ओके? चलो भी स्टार्ट करते देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो बच्चों, बेड टाइम। बेड टाइम मतलब बच्चों क्या होता है? सोने का समय, ठीक है? देखते हैं अभी क्या है। The evening is coming, the sun sinks to rest. Evening मतलब बच्चों शाम, कमिंग मतलब बच्चों आना, सन मतलब सूरज, सिंक मतलब बच्चों डूबना, रेस्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आराम करना। यहाँ पे क्या बोला है कि शाम आ रही है और जो सूरज है वो डूब रहा है आराम करने के लिए। The rooks are all flying straight home to the nest. Rook मतलब बच्चों, रुक्स मतलब बच्चों एक तरीके की चिड़िया होती है, फ्लाइंग मतलब उड़ना, स्ट्रेट मतलब बच्चों सीधा, होम मतलब घर, नेस्ट मतलब बच्चों घोंसला। क्या बोला है कि जो रुक से चिड़िया है ये उड़ते हुए सीधे अपने घर, अपने घोंसले में जा रही है, okay. Caw says the rook as he flies overhead, it's time little people were going to bed. Says मतलब बच्चों बोलना, रुक्स मतलब बच्चों चिड़िया जो है वो, फ्लाई मतलब उड़ना, ओवरहेड मतलब बच्चों सर के ऊपर से, टाइम मतलब समय, लिटिल पीपल मतलब बच्चों छोटे लोग, गोइंग मतलब जाना, बेड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो पलंग, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या बोला है कि काव ये बोलते हैं, जो रुख है चिड़िया है ये बोलते हुए सर के ऊपर से जाते हैं और ये समय है अब छोटे ये सब लोगों का सोने का समय है अब, ओके। यहाँ पे ऐसा बोला है जब ये चिड़िया काव बोलते हुए सर के ऊपर से जाती है। अभी आगे देखो क्या है, आगे आपको दिया हुआ है the butterfly drowsy has folded its wing. Butterfly मतलब ड्रोजी मतलब बच्चों आप बोल सकते हो नींद आना, फोल्डेड मतलब बच्चों मोड़ना, विंग मतलब बच्चों पंख। यहाँ पे क्या बोला है कि जो बटरफ्लाई जो जो तितली है वो अपने जो पंख है वो मोड़ चुकी है, अब उसे नींद आ रही है, okay. The bees are returning no more the bird sing. Bees मतलब बच्चों मधुमक्खी, रिटर्निंग मतलब बच्चों वापस जाना, मोर मतलब बच्चों ज्यादा, बर्ड्स मतलब चिड़िया, सिंग मतलब गाना। यहाँ पे क्या बोला है कि जो मधुमक्खी अब वो वापस जा रही है और अब चिड़िया चिड़िया जो है वो लोग गाना नहीं गा रहे हैं। Their labour is over, their nestlings are fed, it's time little people were going to bed. Labour मतलब बच्चों आप बोल सकते हो काम या तो मजदूरी, ओवर मतलब खत्म, नेस्टलिंग मतलब बच्चों आप बोल सकते हो चिड़िया के बच्चे जो रहते हैं वो, फेड मतलब बच्चों खाना, टाइम मतलब समय, लिटिल पीपल मतलब बच्चों छोटे लोग, गोइंग मतलब जाना, बेड मतलब बच्चों पलंग। यहाँ पे क्या बोला है कि उनका जो चिड़िया है उनका जो ये काम था, उनकी जो मजदूरी थी वो खत्म हो चुकी है और उनके बच्चे लोग जो है वो खाना भी खा चुके हैं। अब ये समय आ गया है छोटे लोग, छोटे बच्चों के सोने का। Good night little people, good night and good night.
पीपल मतलब लोग, लिटिल मतलब छोटे। यहाँ पे क्या बोला है? गुड नाइट छोटे लोग, गुड नाइट गुड नाइट, ऐसे बोल रहे हैं जो पोएट है, जो कवि है, वो बोल रहे हैं। आगे देखते क्या है। Sweet dreams to your eyelids till dawning of light. Sweet dreams मतलब बच्चों क्या बोलते हो? तो अच्छे सपने, ठीक है। आईलिड मतलब बच्चों, आईलिड मतलब बच्चों पलक, टिल मतलब बच्चों बच्चों तब तक, डॉनिंग मतलब बच्चों जो सुबह का समय नहीं रहता है, देखो ऐसी जब लाइट सुबह दिख, दिखती है ऐसी हल्की हल्की सूरज की, तो उसको डॉनिंग बोलते हैं, ठीक है, सुबह का समय। लाइट मतलब रोशनी। अब देखो, अब जो पोएट है, जो कवि है, क्या बोल रहे हैं कि स्वीट ड्रीम्स मतलब अच्छे सपने आपके पलकों के लिए सुबह तक, ठीक है, जब तक सुबह की रोशनी दिखती है तब तक के लिए, ऐसा ये कवि बोल रहे हैं। आगे क्या है देखो, the evening has come, there is no more to be said, it's time little people were going to bed. Evening मतलब बच्चों शाम, कम मतलब बच्चों आना, मोर मतलब बच्चों ज़्यादा, सेड मतलब बच्चों बोलना, टाइम मतलब समय, लिटिल पीपल मतलब बच्चों छोटे लोग, गोइंग मतलब जाना, बेड मतलब बच्चों पलंग। मतलब बच्चों क्या बोल रहे हैं कि अब शाम आ चुकी है और अब ये बोलने की ज़रूरत नहीं है, अब ये समय है छोटे लोगों के बेड पे जाने का, मतलब सोने का समय उनका हो गया है, ठीक है। तो बच्चों ये हम, हमारी ये पोएम कंप्लीट हो गई। अभी मैं आपको इसके क्वेश्चन देता हूँ, अब पेन और बुक लेके बैठ जाओ और फटाफट लिख लो, ओके। चलो अभी स्टार्ट करते देखते देखते हैं क्या है।
तो देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है। देखो इसमें पहले क्या है, गिव मीनिंग, मतलब आपको यहाँ पे शब्दार्थ है। पहले इसमें देखो क्या है आपको रुक, रुक मतलब क्या होता है बच्चों, रुक मतलब होता है अ काइंड ऑफ बर्ड, मतलब बच्चों ये एक तरह की चिड़िया है, ठीक है। सेकंड देखो क्या है, ड्रॉजी, ड्रॉजी मतलब क्या होता है बच्चों, स्लीपी मतलब नींद आना, ठीक है। अब थर्ड देखो क्या आपको लेबर, लेबर मतलब क्या होता है बच्चों, हार्ड वर्क, मतलब बच्चों मेहनत का काम, ओके। लेबर मतलब आप अगर देखोगे आसान शब्दों में तो बोलते हैं मजदूर, ओके। आगे देखो क्या है, फोर्थ है आपको नेस्टलिंग, नेस्टलिंग मतलब क्या होता है बच्चों, young birds which haven't yet left their nest, मतलब बच्चों कि छोटी जो चिड़िया के बच्चे रहते हैं उसको हम बोलते हैं नेस्टलिंग्स बोलते हैं उनको, ओके। आगे देखते हैं अभी आपको आगे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो, अभी आगे देखो आपको सेकंड में रीड द पोएम अलाउड, मतलब बच्चों यहाँ पे आपको क्या करना, क्या करना है, आपको लिखना कुछ नहीं है, यहाँ पे आपको पोएम बस रीड करना, पढ़ना है, ओके। थर्ड क्या देखो, write what the following are doing, मतलब बच्चों ये सब जो यहाँ पे आपको दिया ये सब क्या कर रहे हैं वो आपको लिखना है। पहले क्या देखो, रुक्स, रुक्स जो रहते हैं वो क्या कर रहे हैं, the rooks are all flying to their nest, मतलब बच्चों जो भी ये चिड़िया है, रुक्स है, ये सब अपने घोंसले में उड़ते हुए जा रहे हैं वापस। सेकंड क्या है देखो, बटरफ्लाई, बटरफ्लाई मतलब बच्चों चिड़िया, बटरफ्लाई मतलब तितली, तितली क्या कर रहा है देखो, the butterfly is feeling sleepy and has folded its wings, मतलब बच्चों जो तितली है उसको नींद आ रही है और उसने अपने जो पंख होते हैं वो मोड़ लिए हैं, ठीक है। थर्ड क्या है देखो, बीज, बीज मतलब बच्चों मधुमक्खी, मधुमक्खी क्या कर रही है देखते हैं, देखो यहाँ पे क्या है, the bees are returning to their hives, मतलब बच्चों जो मधुमक्खी है वो अपने छत्ते में वापस जा रही है, ओके। हाइव्स मतलब क्या होता है बच्चों, छत्ता मधुमक्खी का, ओके। फोर्थ क्या देखो, बर्ड्स, बर्ड्स मतलब बच्चों चिड़िया, चिड़िया क्या कर रही है देखो, the birds are silent and ready to sleep, मतलब बच्चों ये चिड़िया है वो चुपचाप एकदम है और सोने के लिए तैयार हो गई है, ओके।
आगे देखते हैं आपको, देखो आगे क्या दिया यहाँ पे देखो आपको क्या है, यहाँ पे आपको what is your bed time who tells you to go to bed मतलब बच्चों आपका सोने का समय क्या है और कौन आपको सोने के लिए जाने बोलता है। आंसर क्या देखो I generally go to bed around nine P M मतलब बच्चों मैं सोने के लिए करीब नौ बजे जाता हूँ। My mother tells me to go to bed और मेरी मम्मी जो है, मेरी माँ है, वो मुझे बोलती हैं सोने जाने के लिए। Sometimes if mummy is busy daddy puts me to bed मतलब बच्चों कभी कभी जब मम्मी बिजी रहती है तब मुझे डैडी सुलाते हैं। ओके, आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो, अभी आगे देखो आपको यहाँ पे दिया हुआ राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स मतलब क्या, बच, मतलब बच्चों क्या होता है राइमिंग वर्ड्स मतलब बच्चों दो शब्द जो एक जैसी आवाज़ करते हो, भले से उनके मीनिंग अलग हो, उनके जो अर्थ अलग हो। पहला क्या है देखो, कमिंग। कमिंग मतलब बच्चों आना, इसका राइमिंग वर्ड है फ्लाइंग। फ्लाइंग मतलब बच्चों उड़ना। तो देखो कमिंग फ्लाइंग एक जैसी आवाज़ कर रहा है तो ये राइमिंग वर्ड हो गया। सेकंड क्या है, रेस्ट। रेस्ट मतलब बच्चों आराम करना, नेस्ट मतलब घोंसला। आवाज़ देखो सेम है, रेस्ट नेस्ट, ये राइमिंग वर्ड है। थर्ड है देखो ओवरहेड, इसका राइमिंग वर्ड वर्ड है बेड। तो देखो आवाज़ सेम है, ओवरहेड मतलब बच्चों सर के ऊपर, बेड मतलब पलंग। ओके, फोर्थ आपको विंग मतलब पंख, सिंग मतलब गाना। देखो आवाज़ सेम है, विंग सिंग। फिफ्थ है नाइट। नाइट मतलब बच्चों रात, इसका राइमिंग वर्ड है लाइट, मतलब बच्चों आप बोल सकते हो रोशनी। तो देखो आवाज़ इसकी सेम है, देखो नाइट लाइट, ये राइमिंग वर्ड है। सिक्स आपको फेड। फेड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो खिलाना, बेड मतलब बच्चों पलंग। तो देखो राइमिंग वर्ड देखो सेम आवाज़ आ रही है, फेड बेड। इस तरीके से होता है हमारे राइमिंग वर्ड। ओके बच्चों, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी आप इसको अच्छे से पढ़ लो और लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो इसका आपके फुल मार्क्स आए। ओके, अभी हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.